गुड मॉर्निंग गाइस, स्वागत है आपके अपने चैनल STUDENT WAR में। गाइस तो जैसा कि आप सभी साथियों को मालूम है कि हमारे चैनल के द्वारा किसी भी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट हो या किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन हो, यहाँ पे शानदार तरीके से आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई जाती है, देन प्रिपरेशन भी करवाई जाती है। डियर स्टूडेंट, अगर आप सभी साथी अभी भी हमारे साथ नहीं जुड़े हो और अभी भी नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे ताकि समय समय पर आप लोगों को इसी प्रकार की लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले और सबसे फास्ट। तो चलिए डियर स्टूडेंट, आज का वीडियो बहुत ही शानदार होने वाला है और जैसा कि आप सभी साथियों को कहा था मैंने कि आप लोगों का फाइनल रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है, तो आप लोगों के लिए एक CUT-OFF का वीडियो भी लाऊंगा। तो डियर स्टूडेंट, यह वीडियो ANM वाले स्टूडेंट के लिए अलग से लाया गया है, जैसे कि PNST वाले स्टूडेंट के लिए CUT-OFF का वीडियो बना दिया जा चुका है, वे कृपया करके उस वीडियो को जाके देख ले। और हाँ, अब ये कट ये वाला जो वीडियो लाया गया है वो आप लोगों के लिए है ANM वाले स्टूडेंट के लिए, तो बने रहिए वीडियो में। CUT-OFF यहाँ पे बारी बारी से जानेंगे, देन यहाँ पे जानेंगे कैटेगरी वाइज CUT-OFF क्या रहने वाली है फाइनल रिजल्ट के बाद। अब यहाँ पे आप लोगों का CUT-OFF का एनालिसिस किया गया है रिजल्ट को देखते हुए, देन आपके जो टॉप टेन स्टूडेंट है, ओके, उन्होंने कितने मार्क्स यहाँ पे गेन किया है उसके हिसाब से CUT-OFF को डिक्लेयर किया है। ओके गाइस, तो स्टार्ट करेंगे वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा कि बाजू में आप लोग को बेल आइकन की बटन दबा दिखाई दे रही है, उसे प्रेस जरूर कर दे और रेड बटन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। और हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी आप ज्वाइन हो सकते हो, क्योंकि वहाँ पे भी आप लोगों को अपडेट दी जाती है डेली। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं आप लोगों को, अगर रिज़ल्ट अभी तक आप लोगों ने चेक नहीं किया है तो चेक ज़रूर कर ले, क्योंकि रिज़ल्ट कैसे चेक करना है वो भी यहाँ पे बता दिया गया है। तो चलिए गाइस, यहाँ पे अब CUT-OFF आपका क्या रहने वाला है ये हम लोग जानेंगे। ओके, देन हाँ, किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम जा रही हो, चाहे वो किसी भी प्रकार की अन्य प्रॉब्लम हो रिजल्ट देखने के लिए, या आप लोगों के मन में और भी किसी भी प्रकार के अगर प्रश्न आ रहे हो तो वो कृपया करके कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। हम यहाँ पे आपकी सभी समस्याओं का समाधान करेंगे। ओके गाइस, चलिए लेटेस्ट नाउ वीडियो स्टार्ट करते हैं और बिल्कुल एनालिसिस के साथ यहाँ पे CUT-OFF जानेंगे। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं और CUT-OFF यहाँ पे जानेंगे आप लोगों की CUT-OFF क्या रहने वाली है। देन इससे पहले आप लोगों को बताऊँ कि काफ़ी स्टूडेंट्स के क्वेश्चन हैं और अभी भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो धीरे-धीरे करके हम लोग यहाँ पे एक-एक क्वेश्चन क्लियर करते जा रहे हैं। ओके, एक-एक क्वेश्चन यहाँ पे एक-एक क्वेश्चन के लिए अलग-अलग वीडियो लाया जाएगा और सारे कन्फ्यूज़न आपको क्लियर करवा दिया जाएगा।
ओके, कितने टाइम पे आप लोगों की यहाँ पे आ, कितने टाइम में आप लोगों की काउंसलिंग हो जाएगी, मेरिट लिस्ट कब तक आ जाएगी, देन यहाँ पे आप लोगों के एडमिशन के तहत आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे। ओके, सभी जानकारी यहाँ पे धीरे-धीरे करके जितने भी प्रॉब्लम्स हैं आपको क्लियर कर दिए जाएंगे। आप अपनी सारी प्रॉब्लम्स हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स ज़रूर कर दें, हम उस पर आप लोगों का समाधान बिल्कुल लाया जाएगा, क्योंकि आपके साथ 24 hour student war YouTube channel खड़ा है और खड़ा रहेगा। चलिए तो गाइस, जैसा कि सबसे पहले यहाँ पे जानेंगे हम आपके जो टॉप टेन स्टूडेंट्स रहे उनके क्या मार्क्स है। ओके, जल्दी जल्दी टॉप टेन स्टूडेंट्स के मार्क्स जान लेते हैं, उसके अनुसार ही एनालिसिस करके यहाँ पे CUT-OFF आप लोगों का डिक्लेयर किया है। ओके, सबसे पहले बात कर लेंगे कीर्ति। ओके, कीर्ति इनका है ओबीसी कैंडिडेट है और इन्होंने 103 मार्क्स लाए, एक सौ तीन दशमलव पैंसठ यानी भोपाल से। Okay, then Mansi, Mansi Sahu, okay, इनका जो है 103 मार्क्स है। और देखिए यहाँ पे मानसी साहू बता दूँ आप लोगों को हमारे ही स्टूडेंट रहे हैं और डेली हमारे साथ जुड़े रहे हैं, तो उनको बहुत बहुत हार्दिक बधाई हो। यहाँ पे इन्होंने सेकेंड रैंक यहाँ पे हासिल की है। ओके, देन यहाँ पे सागर से, ओके क्या सागर से है और बहुत बढ़िया। यहाँ पे बात करेंगे आ, धनश्री की। धनश्री इन्होंने कितना एक सौ तीन दशमलव इक्कीस मार्क्स जबलपुर से यहाँ पे। ओके, देन यहाँ पे आ, छुनवती, छुनवती यानी यहाँ पे इनका भी जो है मार्क्स एक सौ तीन दशमलव जीरो आठ है और ये कौन से एसटी कैंडिडेट है। ओके, बात करेंगे यहाँ पे जैसे कि जिज्ञासा, ओके ये ओबीसी कैंडिडेट है और एक सौ एक दशमलव सेवन नाइन मार्क्स जबलपुर से। ओके, देन कुलदीप्ति तिवारी जी यहाँ पे इन्होंने किया है निन्यानवे दशमलव तिरासी जनरल कैंडिडेट है। तो गाइस यहाँ पे इस प्रकार टॉप टेन स्टूडेंट है। जैसे आप लोगों का नेक्स्ट है आरती। ओके, आरती इन्होंने भी निन्यानवे दशमलव उनचालीस उज्जैन से प्राप्त किया है, एसटी कैंडिडेट है। देन डालिका, तो डालिका ओबीसी कैंडिडेट निन्यानवे दशमलव उनचालीस भोपाल से। देन पूजा, पूजा की बात कर ले तो ओबीसी फीमेल कैंडिडेट, ओके सारे ही फीमेल रहेंगे क्योंकि ये तो यहाँ पे फीमेल ही यहाँ पे एग्ज़ाम दे सकते हैं। निन्यानवे निन्यानवे दशमलव उनचालीस सागर से। देन बात करेंगे विशाखा की, तो विशाखा यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट है और इन्होंने भी निन्यानवे दशमलव जीरो नौ नंबर यहाँ पे गेन किया है, भोपाल से है। अब देखिए गाइस ये आप लोगों के नंबर रहे टॉप टेन स्टूडेंट्स के। ओके, तो चलिए अब यहाँ पे बात करेंगे हम सबसे पहले इनके अनुसार अब, अब आप लोगों की CUT-OFF क्या रहने वाली है। ओके, तो सबसे पहले बात कर लेंगे CUT-OFF से पहले आप लोगों की जो सीटें हैं दो भागों में डिवाइड किया गया है, पहले भी बताया था आप लोगों को, एक तो खुली प्रतियोगिता और एक आशा कार्यकर्ता यानी आशा वर्कर के लिए अलग से यहाँ पे वैकेंसी उन्होंने डिवाइड किया था। देन ईडब्ल्यूएस की जो ओपन प्रतियोगिता है उसमें टोटल बाईस सीटें थी और आशा कार्यकर्ता के लिए कोई सीटें नहीं थी। अनारक्षित यानी जनरल वाले कैंडिडेट की बात करें तो चौवालीस सीटें यहाँ पे जनरल यानी स्टूडेंट्स यानी सामान्य स्टूडेंट के लिए है। और यहाँ पे बात करेंगे सोलह आशा वर्कर के लिए। बात करेंगे एसटी कैंडिडेट की तीस सीटें हैं और आशा के लिए चौदह है। Then अनुसूचित जाति में अट्ठाईस सीटें हैं और आशा के लिए आठ है। अन्य पिछड़ा वर्ग की बात करें ओबीसी वालों के लिए तो चौवालीस सीटें हैं और आशा के लिए कितनी है, तो आशा के लिए आपकी चौदह सीटें। इस प्रकार टोटल दो सौ बीस सीटें हैं। अब बात करेंगे CUT-OFF की, इनके अनुसार CUT-OFF क्या रहने वाला है। तो इससे पहले और एक बात जान लेते हैं हम लोग, ओके, ताकि आप लोगों के मन में ये शंका ना उठे कि कौन-कौन सी कॉलेज में यहाँ पे हम लोगों को सीटें अवेलेबल होगी। तो देखिए ये कॉलेज है और कॉलेजों में सीट यहाँ पे डिवाइड किया गया है, इसके अनुसार हम लोगों को यहाँ पे सिलेक्ट करना है कौन सी कॉलेज में ज़्यादा सीटें हैं यहाँ पे, उसके अनुसार आप लोगों को कॉलेज सिलेक्ट करना है काउंसलिंग में, वो भी आप लोगों के लिए बता दिया जाएगा। आप चैनल को सब्सक्राइब बस कर ले, एक एक जानकारी यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाएगी। देखिए टोटल आप लोगों के सामने आठ कॉलेज है, okay, Betul, Sehore, Dhar, Burhanpur, Shivpuri, okay, Mandla, Shahdol, Panna, total total आठ है यहाँ पे आपकी कॉलेज। Then यहाँ पे टोटल तीस तीस सीटें हैं, ओके, कितनी तीस तीस सीटें हैं आपकी आपकी सात कॉलेज में। Then पन्ना में बीस है। इस प्रकार टोटल दो सौ बीस सीटें हो जाती है आप लोगों की। Then यहाँ पे सबसे ज़्यादा कहाँ पे है सीटें, ये आप लोगों को वो करना पड़ेगा कुल, ओके, कुल एनालिसिस करना पड़ेगा। और ये एनालिसिस हम बताएंगे कि कहाँ कहाँ पहले कॉलेज सिलेक्ट करना है, ओके। जैसे हाई हाईएस्ट जिस जिनके नंबर है अधिकतम, वो तो कोई भी कॉलेज सिलेक्ट कर ले, उन्हें यहाँ पे प्राप्त होना ही है। Then बात करेंगे कम नंबर वाले कौन सी कॉलेज सिलेक्ट करें, वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इससे पहले आपकी CUT-OFF देख लेते हैं। ओके गाइस, चलिए तो बात करेंगे डियर स्टूडेंट आप लोगों की CUT-OFF क्या रहने वाली है। चलिए तो सबसे पहले बात करेंगे ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की। ओके, किसकी बात करेंगे, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की। और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की टोटल बाईस सीटें हैं यहाँ पे। अब इन सीटों के अनुसार देखा जाए तो इनकी CUT-OFF बढ़िया हाई जाने वाली है। ओके, और हाई जाने वाली कितनी जाएगी, कम से कम पचहत्तर नंबर के ऊपर जाएगी। ओके, और अधिकतम, अधिकतम अस्सी नंबर। ओके, कम से कम पचहत्तर और अधिकतम अस्सी नंबर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के, ध्यान रखिए आप लोग। Then बात करेंगे नेक्स्ट कैंडिडेट की, तो यहाँ पे जनरल वाले कैंडिडेट की बात कर लेते हैं गाइस। तो जनरल वाले कैंडिडेट की जैसे कि चौवालीस सीटें हैं आपकी ओपन कैंडिडेट की, खुली प्रतियोगिता वाले की। ओके, तो देखिए खुली प्रतियोगिता वालों की चौवालीस सीटें हैं और यहाँ पे CUT-OFF कितनी रहने वाली उनकी, तो उनकी पचासी के ऊपर नंबर वाले स्टूडेंट ही यहाँ पे श्योर हो पाएंगे और अधिकतम पंचानवे यहाँ पे जा सकती है। ओके, कंफर्म नहीं है गाइस, यहाँ पे 95 अधिकतम जा सकती है और 85 के ऊपर वाले कैंडिडेट यहाँ पे लगभग श्योर हो जाते हैं। बात करेंगे यहाँ पे अब जनरल कैंडिडेट वाले आशा वर्कर के लिए, ओके, आशा वर्कर के लिए क्या रहने वाली है आप लोगों की बात करेंगे। आशा वर्कर की जनरल वालों की कितनी सीटें हैं, तो 16 सीटें हैं और इन सीटों के अनुसार आपका जो जाने वाला है वो लगभग 80 से 85, ओके, अधिकतम 85 जाएगा। ओके, बात करेंगे अब यहाँ पे आप लोगों के कैंडिडेट एसटी वालों की। ओके, एसटी वालों की टोटल सीटें कितनी है यहाँ पे देखिए, 30 सीटें आप लोगों की है खुली प्रतियोगिता की और 14 सीटें आपकी है यहाँ पे आशा वर्कर की। टोटल आप लोगों की 44 सीटें हैं। इस प्रकार CUT-OFF आप लोगों की देखा जाए तो आप लोगों की CUT-OFF जाने वाली, सबसे पहले बात करूंगा खुली प्रतियोगिता वालों की। ओके, तो खुली प्रतियोगिता वालों के लिए जाएगी 70 से यहाँ पे 75। ओके, कितनी, 70 से 75 जाएगी, अधिकतम 75 होगी। ओके, then बात करेंगे यहाँ पे 14 सीटें आशा वर्कर के लिए है। आशा वर्कर की कितनी रहेगी एसटी कैंडिडेट के लिए, तो ये इनकी CUT-OFF रहने वाली 65 से 70, ध्यान रहे 65 से 70 अधिकतम। बात करेंगे अब एससी कैंडिडेट की। ओके गाइस, एससी कैंडिडेट की यहाँ पे टोटल सीटें आपकी कितनी है गाइस, तो सबसे पहले बता दूँ अट्ठावन सीटें, ओ सॉरी अट्ठाईस सीटें आपकी खुली प्रतियोगिता है। कितनी, 28 सीटें खुली प्रतियोगिता वालों की है और 8 सीटें यहाँ पे किन कैंडिडेट्स की है, आशा वर्कर की। अब यहाँ पे देखिए इनकी CUT-OFF क्या रहने वाली है, तो इनकी CUT-OFF जाने वाली खुली प्रतियोगिता वालों की जाने वाली 65 से लेके 75, यानी मिनिमम कम से कम 65 जाएगी और अधिकतम 75 जाएगी। बात कर ले आशा वालों की 8 सीटें हैं तो इनकी मिनिमम 75 और अधिकतम 80, ओके, इनके बीच में रहेगी। बात करते हैं अब गाइस यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट की। ओके, चलिए अदर बैकवर्ड क्लास की आप लोगों की CUT-OFF कितनी रहने वाली है, तो चलिए डियर स्टूडेंट यहाँ पे टोटल आप लोगों की 44 सीटें हैं, इनमें से डिवाइड देखिए है ना, खुली प्रतियोगिता में टोटल 44 सीटें हैं और यहाँ पे आशा के लिए आपकी 14 सीटें हैं। तो इस प्रकार CUT-OFF आपकी देखा जाए तो खुली प्रतियोगिता में आप लोगों की 85 से 90 के बीच में रहने वाली है CUT-OFF. ओके, मिनिमम 85 अधिकतम 90। ओके, then बात करेंगे यहाँ पे आप लोगों के लिए आशा ओबीसी वर्कर के लिए क्या रहने वाली CUT-OFF, तो देखिए 75 से आपकी जाएगी ओबीसी आशा कार्यकर्ता के लिए। ओके, 75 से 85 के बीच में यहाँ पे रहने वाली है। तो डियर स्टूडेंट यह था आप लोगों का CUT-OFF का एनालिसिस और लगभग यही नंबर आप लोगों के जाने वाले हैं। तो अधिक से अधिक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आगामी जब भी प्रिपरेशन आप लोगों की स्टार्ट करवाए आप लोगों को लेटेस्ट वीडियो मिलते रहे। और एनी अदर प्रॉब्लम्स अगर आप लोगों को आ रही होगी तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स ज़रूर करें और अपनी प्रॉब्लम्स शेयर करें, हम आपकी प्रॉब्लम्स का समाधान ज़रूर लाएंगे। Then आगामी जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ओके, एएनएम से, ओके, पूरा एडमिशन प्रोसेस से लेके, ओके, ऑल कॉलेज लेवल तक आप लोगों को सभी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी जाएगी। Thank you guys, पुनः स्वागत है आपके अपने चैनल STUDENT WAR में। Okay, thank you guys.